So hello everybody welcome back आप सभी का एक बार और स्वागत है हमारे एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। सो, आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और आज हम देखेंगे कि PUBG mobile 7.1 beta version में Halloween update के बाद 90 FPS कैसे लाएँ? क्योंकि बहुत सारे बंदों को ऐसा हुआ है कि नाइन Halloween update के बाद 90 FPS नहीं मिल रहा। और इस बारे में बहुत सारा सर्च किया यूट्यूब पे, लेकिन मुझे कहीं भी इस Halloween update के बाद वाला 90 FPS का वीडियो मुझे नहीं मिला। सो ये वीडियो बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल है आप सबों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपना चेक करना है कि आपका gameloop 7.1 है कि नहीं। उसके लिए आपको क्या करना है कि आप अपना gameloop खोलिए, ठीक है? gameloop खोलिए, gameloop अपना खोलिए, यहाँ पे प्ले पे क्लिक कीजिए। प्ले पे क्लिक कीजिएगा तो ये ओपन होगा, थोड़ा टाइम देते हैं इसको। ये नहीं हुआ, वापस से क्लिक करना पड़ेगा। ओके हाँ, तो gameloop खोलिए और वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए टर्बो इंजन 7.1 Beta, तो इसका मतलब कि ये कंफर्म हो गया कि ये हमारा gameloop 7.1 है। अगर आपका gameloop 7.1 नहीं है और आपका gameloop 4.4 है तो सबसे पहले आप कोई भी वीपीएन ऑन कर लीजिए, कोई VPN, touch VPN, Proton VPN, कोई वीपीएन आप ऑन कर लीजिए। और उसके बाद आप अपना क्रोम ब्राउज़र खोल लीजिए और यहाँ से gameloop dot mobi mobi search कीजिए, ठीक है? gameloop dot mobi search कीजिए और यहाँ पे इस gameloop 7.1 Beta version पे क्लिक करके आप Download कर लीजिए और इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है? और हाँ, इंस्टॉल करने के पहले अगर आपके पास कोई भी gameloop हो, 7.1 Beta वर्जन हो या फिर सेवन फोर पॉइंट वन हो, तो उसका जितना भी लेफ्ट ओवर फाइल्स है, ठीक है, सबको डिलीट कर दीजिएगा। उसके बाद इसको इंस्टॉल कीजिएगा, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद आपको पबजी इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। पबजी इंस्टॉल करने के बाद आपको खोलना है यहाँ से सेटिंग, ठीक है। सेटिंग खोलने के बाद आपको जाना है इंजन में और डीपीआई आप चेंज कर सकते हैं, रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। इसको अगर एंटी एनालाइजिंग आप क्लोज रखिएगा। अगर आपके पास जीपीयू या कि ग्राफिक्स कार्ड अगर अच्छा है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, प्रायोरिटाइज डेडिकेटेड जीपीयू, या फिर अगर आपके पास जीपीयू अच्छा नहीं है, प्रोसेसर अच्छा है, तो फिर इसको अनटिक कर दीजिएगा ऐसे, ठीक है। उसके बाद आपको जाना है गेम में और जो भी आपका ये है ग्राफिक्स कार्ड का है, उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका G T X sixteen sixty T I है, या फिर मतलब G T X sixteen sixty है, या फिर वन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो है, या फिर उसके ऊपर अपग्रेडेड वर्जन है, तो अल्ट्रा सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से आप एच डी सेलेक्ट कर लीजिएगा डिस्प्ले क्वालिटी से, और 90 FPS सेलेक्ट करके सेव कर लीजिएगा, ठीक है। ये होने के बाद आपको करना क्या है कि इसको एक बार दोबारा से रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट यहाँ से भी डाउन से भी क्लोज करके gameloop आपको करना है दोबारा से रीस्टार्ट, माई गेम्स में जाके फिर पबजी स्टार्ट कर लेना है। वेट करते हैं जब तक स्टार्ट होता है तब तक। ये ओपन हो नहीं हो आपको यहाँ पे बैक एग्जिट वाले बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। ये जो एग्जिट का बटन दिख रहा है ना नीचे में, ये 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 लास्ट वाला एग्जिट, इस पर क्लिक कीजिए दो बार, ठीक है। फिर ये मेन्यू खुल जाएगा। ये मेन्यू खोलने के बाद आपको करना क्या है कि अपने कीबोर्ड में F9 प्रेस कीजिए, ठीक है। F9 प्रेस करने के बाद देखिए ये ब्राउज़र वाला ऑप्शन आ गया, इसके पहले ये ऑप्शन नहीं था। देखिए अभी ये चीज़ नहीं है, तो जैसे आप F9 प्रेस कीजिएगा ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। इस पर क्लिक करना है आपको ब्राउज़र पे, ठीक है। ब्राउज़र पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है E S file explorer, E S file explorer. अगर आपका आपका भी ये स्टक होता है तो आप यहाँ से नया सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। ई एस फाइल एक्सप्लोरर आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप किसी भी यहाँ से किसी भी वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं ई एस फाइल एक्सप्लोरर। यहाँ से आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा, नहीं होगा तो यहाँ पे आप दोबारा क्लिक कर सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये स्टार्ट होने के बाद इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पैकेज इंस्टॉल पर क्लिक करके आपको करना है यहाँ से इंस्टॉल। हालांकि मैं पहले से इंस्टॉल कर चुका हूँ तो मुझे ज़रूरत नहीं है इसको इंस्टॉल करने का। तो खोलना है आपको, हाँ, उसके बाद फिर एक बार और आपको ब्राउज़र खोलना है, ठीक है। ब्राउज़र खोलने के बाद नया सेलेक्ट कर लीजिए और इस ऊपर पे जो H T T P S dot semi colon W W W dot Google dot com जो है इस पर डबल क्लिक करना है, ये डिलीट हो जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दूंगा, उस लिंक पे आप कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे कर दीजिए आप पेस्ट। पेस्ट करने के बाद आपको ये इंटर, ये कुछ ऐसा टाइप का खुल जाएगा। ये खुलने के बाद यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। इस डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए। छोटा सा फाइल है, एकदम छोटा सा, ये तुरंत हो जाएगा, just a fraction of second तुरंत हो जाएगा। अगर नेट के स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है, आपका नेट अगर बहुत ही गंदा है, बहुत ही ज़्यादा गंदा है तो थोड़ा एक मिनट लग सकता है, और नहीं तो अगर नेट आपका फास्ट है तो तुरंत हो जाएगा। ये होने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है वापस एग्जिट पे और इस पर आ जाना। उसके बाद आपको ई एस फाइल एक्सप्लोरर खोलना है, ठीक है। ई एस फाइल एक्सप्लोरर खोलने के बाद आपको लेफ्ट साइड वाले पे थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद जाना है आपको डाउनलोड पे, ठीक है।
Download पे जाने के बाद आपको ये वाला फाइल मैं Download करवाया था, इस पर आप राइट या लेफ़्ट कोई भी की माउस का प्रेस करके होल्ड किए रखिए दो तीन सेकंड के लिए, तो आपका ये सेलेक्ट हो जाएगा। वहाँ से आप इसको रीनेम कर सकते हो, ठीक है। सेलेक्ट होने के बाद रीनेम पे क्लिक कीजिए, रीनेम पे आ जाइए और इसको पूरा को सेलेक्ट करके डबल क्लिक करके पूरा सेलेक्ट करके आप डिलीट कर दीजिए पूरा चीज़। और इसमें आपको टाइप करना A C T I V E dot S A V, ठीक है, ओके कर दीजिए। हालांकि देखो मैं पहले से किया हूँ इसलिए दोबारा नहीं होगा। एस ए वी। आप उसके बाद क्या करना है कि आपको इस पर होल्ड किए रखना है, लेफ्ट या राइट टैप कोई भी, दोनों में से कोई एक बटन आप होल्ड किए रखिए, इसको कीजिए कॉपी यहाँ से, और उसके बाद आइए इंटरनल स्टोरेज में, ठीक है। इंटरनल स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको सर्च करना है इसमें एंड्रॉयड। यहाँ पे मेरा एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड में जाएँ, फिर डाटा में जाएंगे। अगर आप एक से ज़्यादा PUBG का वर्जन Download किए हैं तो आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए com dot Tencent dot I G, ठीक है, com dot Tencent dot I G ये वाला सर्च कर लीजिए, इस पर कीजिए क्लिक। उसमें जाना आपको फाइल्स में, फाइल्स में जाने के बाद यू ई फोर गेम्स, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। शैडो ट्रैकर, वापस शैडो ट्रैकर, वापस सेव्ड, सेव्ड में जाने के बाद आपको सेव गेम्स, इस पर जाना है सेव गेम्स में, और उसके बाद आपको सर्च करना है यहाँ पे एक्टिव करके एक फाइल होगा, देखिए ये वाला, इसको करना है आपको लेफ्ट या राइट क्लिक होल्ड करना है, उसको करना है डिलीट, ओके डिलीट कीजिए और नए वाले को यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट, बस और कुछ नहीं करना है, बस वी आर डन, बस इतना ही करना है। उसके बाद आप क्या कीजिए कि बंद कर दीजिए, सारी चीज़ों को बंद कर दीजिए, यहाँ से क्लोज कीजिए, अपना gameloop यहाँ से भी बंद कर लीजिए और उसके बाद खोलिए अपना gameloop वापस, प्ले पे क्लिक कीजिए। और हाँ, इन सब प्रोसेस को करने के बाद अगर आप दोबारा gameloop रीइंस्टॉल नहीं कर रहे हैं, आप उसी gameloop, आपके पास gameloop 7.1 है पहले से और उसमें ये सिर्फ सेटिंग चेंज कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है कि पहले अपना सेटिंग को सेव करना, अपलोड टू क्लाउड कर लीजिएगा। सेटिंग में जाकर सेंसिटिविटी में जाके आप अपना फाइल को या फिर लेआउट जो भी है उसको आप सेव कर लीजिएगा। तब तक हमारा स्टार्ट होता है, वेट करते हैं। हो गया, अब करना है इस पर सौ FPS. अभी देखिए हमारा कितना दिखा रहा, सिक्सटी वन एटी थ्री क्योंकि हालांकि मेरा रिकॉर्डिंग चल रहा है बैकग्राउंड में तो थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप हो सकता है आगे पीछे, लेकिन एटी टू एटी थ्री मेरा अभी भी दिख रहा है। ठीक है, आप कोई भी आप टी डी एम मैच वगैरह कुछ भी आप खेल कर ट्राई कर सकते हैं, आपको पक्का उतना FPS आपको मिलेगा, सिक्सटी से प्लस मिलेगा आपको। हालांकि depending upon your system performance ये आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं कोई और सॉल्यूशन बताऊंगा, लेकिन 99.99% पे ये चांसेस है कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के साथ। तब तक आप क्या कीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए, वीडियो को Like कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी कुछ हेल्प हो जाए, वीडियो देख के वो भी अपना सॉल्यूशन निकाल सके। Till then bye bye, take care, नमस्कार, मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के साथ।